तो दोस्तों, आज मैं आपके साथ बहुत ही आसान, बिल्कुल नए तरीके की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसे आप सिर्फ दो चीज़ों से बहुत ही कम समय में बनाकर तैयार कर सकते हैं। बिना मोयन के भी ये नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनते हैं और खाने में बहुत टेस्टी लगते हैं। तो इस नाश्ते के लिए हम सबसे पहले लेंगे उबले हुए आलू। ये हमने चार उबले आलू ली है। आलूओं को हमें कद्दूकस करके लेना है, जिससे कि इनमें बड़े टुकड़े न रहें। आलूओं को हमने कद्दूकस कर ली है। अब इसमें से एक चौथाई हिस्से को एक बाउल में निकालेंगे और बाकी के आलू को अभी हम अलग रख देंगे। बाउल वाले आलू में हम डाल रहे हैं आधा छोटा चम्मच कूटी हुई लाल मिर्च, आधा चम्मच अजवाइन, आधा चम्मच नमक, थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया डालेंगे। और अब हमने ये ली है एक कप गेहूं का आटा, इसकी जगह मैदा भी ले सकते हैं। दो बड़े चम्मच हम इसमें सूजी डाल रहे हैं। इससे हमारा नाश्ता जो है क्रिस्पी बनेगा। नाश्ते को बहुत ज़्यादा खस्ता बनाना हो तो आप इसमें दो से तीन चम्मच तेल डाल सकते हैं। मैंने इसमें घी तेल नहीं डाला है, आलू और सूजी से ही ये थोड़े क्रिस्पी हो जाते हैं। तो हमें इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाकर एक मुलायम सा डो तैयार कर लेना है। आटे को गूंथने में लगभग आधा कप पानी लगा है। आटा अच्छे से गूंथ गया है तो अब हम इसे सेट होने के लिए रख देते हैं। अब बचा हुआ आलू लेंगे और इसमें हम डालेंगे दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा चम्मच गरम मसाला पाउडर, आधा चम्मच भुना जीरा पाउडर और थोड़ी सी हमने ये कुटी हुई लाल मिर्च ली है। आधा छोटा चम्मच नमक डाल देंगे और थोड़ा सा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। अब हमने ये चीज़ क्यूब्स ली है, इसे ग्रेट कर ले रहे हैं। बच्चों को इनका फ्लेवर बहुत पसंद आता है। चीज़ ना हो तो इसके बिना भी ये फीलिंग बना सकते हैं। अब हम इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। इस तरह से हमने सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर ली है। अब हम थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इसका बॉल बना लेंगे। बॉल को हथेली पे रखकर चिपटा करेंगे और इसे इस तरह से चौकोर शेप दे देंगे। इस तरह से हमने सभी को बनाकर तैयार कर ली है। इधर आटा भी अच्छे से सेट हो गया है तो आटे से हम एक बड़ी सी लोई बनाएंगे। इस लोई को हम सूखे आटे में लपेटकर बेल लेंगे। इस रोटी को हमने थोड़ी बड़ी बेली है और रोटी जितनी पतली रखी है। अब एक चाकू लीजिए और चाकू से इसके चारों तरफ से इस तरह से काट कर निकाल लीजिए, जिससे कि रोटी चौकोर हो जाए। किनारे के आटे को हम उसी आटे में मिला लेंगे। अब हम इसके चार भाग करेंगे, देखिए इस तरह से।
किनारे अच्छे से चिपक जाए तो इसके लिए हमने एक घोल तैयार की है। दो चम्मच आटे में दो चम्मच पानी मिलाकर इस तरह का घोल बना लिया है। इसे हम इसके ऊपर लगा लेंगे। देखिए इस तरह से इनको हमने दो पीसेस पर ही लगाया है। अब हम इसके ऊपर ये आलू की स्टफिंग रख देंगे और इसे इस तरह से कवर कर देंगे। अच्छे से उंगलियों की हेल्प से चिपका लेंगे जिससे कि ऑयल में ये खुले नहीं। इस तरीके से एक बार में दो नाश्ता तैयार हो जाता है। और देखिए इस तरह से हम सारे पैकेट बनाकर तैयार कर लेंगे। इन्हें फ्राई करने के लिए हमने दो बड़े चम्मच तेल को पैन में गरम कर लिया है। इसमें एक एक करके ये पीसेस डाल देंगे। चाहे तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं। गेहूं के आटे से बने हैं तो कम तेल में भी ये नाश्ता अच्छे से क्रिस्पी हो जाते हैं। तो एक तरफ से सीखने के बाद हम इसे दूसरी तरफ पलट लेंगे। गैस का फ्लेम मीडियम और लो के बीच में रखिएगा तो ये बहुत ही अच्छे से क्रिस्पी हो जाएंगे। चार से पाँच मिनट सेकने के बाद देखिए इनका कलर सुनहरा हो गया है। तो अब हम इन्हें तेल से निकाल लेंगे और दूसरा बैच भी इसी तरह से फ्राई कर लेंगे। सारे नाश्ते को हमने फ्राई कर ली है। बहुत कम सामान से मिनटों में ये नाश्ता बन जाता है और खाने में पेटी समोसे से कम नहीं लगता। तो आप इस नाश्ते को ज़रूर से ट्राई करिए। पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दीजिएगा और कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ। धन्यवाद।